हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। आज हम सीखेंगे triplet निकालना, वो भी एक शॉर्ट ट्रिक से, ताकि हमें जो भी ट्रायंगल के और सर्कल के बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो कि triplet से सॉल्व हो जाते हैं। बस बेसिक कंसेप्ट आपको पता हो तो आपको और कुछ नहीं लगाना, बस आपको वहाँ पे triplet फाइंड करना है, आपका आंसर ऑप्शन से चुटकियों में हो जाएंगे। तो चलिए हम सीखते हैं कि triplet निकालते कैसे। अगर हमें triplet ऑड नंबर का निकालना हो तो हम करते हैं सिर्फ उस नंबर का स्क्वायर, जो भी नंबर ऑड नंबर है उसको डिवाइड करते हैं स्क्वायर को टू से और उसमें प्लस माइनस पॉइंट फाइव करते हैं तो हमारा triplet तैयार हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल कि एक ऑड नंबर हमने लिया थ्री, अगर हम थ्री का स्क्वायर करें, थ्री का स्क्वायर करेंगे तो हमें आएगा नाइन। अगर नाइन को टू से डिवाइड करें तो आएगा हमारा फोर पॉइंट फाइव। अगर फोर पॉइंट फाइव में प्लस कर दे पॉइंट फाइव का तो ये बनता है फाइव। अगर हम इसमें माइनस कर दे पॉइंट फाइव का तो ये बनता है फोर। तो अगर आपने याद भी किया होगा, पढ़ा भी होता, हमारा एक triplet होता है थ्री फोर फाइव का, बहुत ही बेसिक्स और कॉमन triplet है। और अगर हम कर ले कि नेक्स्ट नंबर फाइव का, तो फाइव का square twenty five divided by two, twelve point five. Twelve point five में अगर हम प्लस का पॉइंट फाइव करते हैं तो थर्टीन आता है, और अगर हम इसमें माइनस का पॉइंट फाइव करते हैं तो ये हमारा ट्वेल्व आता है। तो एक triplet बनता है पाँच, बारह और तेरह का। और भी हम एग्जाम्पल देख लें, अगर हम बात करें नौ की, तो नौ का स्क्वायर होता है, नाइन का स्क्वायर लिखेंगे एट्टी वन डिवाइडेड बाई टू, ये आता है फोर्टी पॉइंट फाइव। अगर हम इसमें पॉइंट फाइव ऐड कर दें तो ये आ जाएगा फोर्टी वन। अगर हम इसमें पॉइंट फाइव माइनस कर दें, पॉइंट फाइव अगर हम माइनस कर दें तो ये बन जाता हमारा फोर्टी। तो एक triplet होता नाइन, फोर्टी वन और फोर्टी का। तो हम आपके लिए होमवर्क दे रहे हैं कि आप हमें बताएं कमेंट बॉक्स में थर्टीन का और फिफ्टीन का क्या क्या triplet बनेगा। और अगर हमारे पास इवन नंबर हो कोई भी, तो उसका triplet बनाने के लिए हम न जो भी नंबर है उसका स्क्वायर करेंगे, उसको डिवाइड करेंगे फोर से, फिर उसमें प्लस माइनस वन कर देंगे तो हमारा triplet तैयार हो जाएगा। एग्जाम्पल ले ले, अगर ये फोर है, फोर का स्क्वायर किया, फोर का स्क्वायर हो गया sixteen, sixteen divided by four, हमारा आंसर आएगा फोर। फोर में अगर एक बार प्लस वन करते हैं तो एक बनता है फाइव, अगर इसी में माइनस वन करते हैं तो ये बनता है थ्री। तो अभी भी हमने पहले भी देखा ऑड वाले से भी इवन वाले से भी यही आ रहा है, एक थ्री फोर फाइव का triplet. तो हमारा जो ट्रिक है वो काम कर रहा है, मतलब ये एप्लीकेबल है। और भी नंबर देख लेते हैं कि अगर मान लीजिए हमने निकाला टेन का, तो टेन का स्क्वायर कर दें, टेन का स्क्वायर हंड्रेड डिवाइडेड बाई फोर, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। अगर इसमें हम प्लस वन करते हैं तो एक बनता है triplet ट्वेंटी सिक्स, एक triplet बन जाएगा हमारा ट्वेंटी सिक्स। अगर इसमें हम माइनस वन कर देते हैं तो हमारा एक triplet बन जाता है ट्वेंटी फोर। तो अगर हमें दस का triplet बनाना हो, दस के साथ कौन कौन सा आता है, तो दस के साथ ट्वेंटी फोर और एक ट्वेंटी सिक्स बनता है। तो मैं आपके लिए होमवर्क दे रहा हूँ, ट्वेल्व और फोर्टीन का triplet कमेंट बॉक्स में डालें। अब हम बात करते हैं कि इसका एप्लीकेशन क्या। अगर हमारे पास बेसिक नॉलेज हो, थोड़ा सा भी बेसिक हमने अगर पढ़ा होगा सर्कल का कि रेडियस और टेंजेंट आपस में 90 डिग्री बनाते हैं और जो भी टेंजेंट एक पॉइंट से किसी सर्कल पे होता है तो वो इक्वल होते हैं, जैसे ये और ये इक्वल होगा, तो हमें पता चल जाता है कि ये एक यहाँ पे पाइथागोरियन triplet लगेगा क्योंकि ये ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल होता है, इसमें पाइथागोरियन triplet लगेगा। तो हमें पता होता है कि रेडियस हमेशा सेम होता है जो भी दिया। तो यहाँ पे हमें दिया हुआ है एपी की वैल्यू, एपी की वैल्यू कितनी दी हुई है सिक्स, और ये एपी सिक्स है तो पी आर भी सिक्स होगा। और हमें दिया है पीटी की वैल्यू, पीटी की वैल्यू दस दिया हुआ है। अगर हम बात करें तो ये नाइन्टी डिग्री होगा। तो अभी हमने पढ़ा है कि सिक्स, टेन और एट का एक triplet बनता है, तो हमारे पास यहाँ से टी आर आ गया और टी आर की वैल्यू ही बी टी की वैल्यू है। और हमसे पूछा क्या क्वेश्चन में बी टी की वैल्यू, तो हमें triplet का इतना फायदा हुआ कि हम, हमें अगर नहीं भी पता होगा तो हम सिक्स टेन देखते तो हमें पता होता है इसका एक triplet एट होता है, तो हम आंसर कर देते। चलिए और भी क्वेश्चन देखते हैं इस पे बेस्ड। और नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि there are two circles of radius five centimetre and three centimetre respectively, the distance between their centre is ten centimetre, the length in centimetre of transverse common tangent is. तो ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट एक टेंजेंट होता है जो कि दोनों सर्कल को टच करते हुए जाता है डायगोनली। तो हमें यहाँ से पता है कि इसका रेडियस दिया हुआ है, ये हो गया रेडियस इसका पाँच दिया हुआ है, और दोनों के सेंटर के बीच की डिस्टेंस जो दी हुई है वो दी हुई है टेन, और इसका रेडियस दिया हुआ है कितना थ्री। अगर हम ये जो लाइन है ट्रांसवर्स टेंजेंट, अगर इसके पैरेलल ही अगर एक लाइन को हम पास कराएँ तो वो भी लाइन सेम एंगल बनाएगा, और अगर यहाँ से सेम स्थान से पास करवाएँगे तो इसकी दूरी भी सेम होगी। तो ये अगर तीन है तो ये भी तीन होगी, ठीक है, और ये टेन है तो यहाँ पे ये नाइन्टी डिग्री बनेगी क्योंकि ये पैरेलल है थी लाइन और ये ट्रांस टेंजेंट यहाँ नाइन्टी बना रहा था तो उसके पैरेलल जो भी लाइन होगी तो वो नाइन्टी बनाएगी। तो अगर ये फाइव प्लस थ्री देखे तो फाइव प्लस थ्री हो गया एट, और एट हो गया और हमें एक दिया हुआ डिस्टेंस टेन। तो हमें जो पूछ रहा है डिस्टेंस, अगर मान लो इसको ओ माने और इसको ओ डैश, तो ओ ओ डैश उसी के बराबर होगा जो हमारा ए ओ डैश होगा। तो अगर यहाँ पे देखें 90 डिग्री है तो हमें एक triplet बन रहा है एट एट टेन और किसका triplet, तो सिक्स का। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा six. Two concentric circles are of radius 15 centimeter and 9 centimeter. What is the length of chord of the larger circle which is tangent to a smaller circle? ये स्मॉलर सर्कल, उसका जो लार्जर सर्कल है वो स्मॉलर सर्कल का टेंजेंट है, मतलब कि ये 90 डिग्री पे यहाँ से काटेगा इसके सेंटर से, अगर इसका सेंटर ओ है। और क्या कह रहा है कि लार्जर स्मॉल जो ट्रायंगल है उसका रेडियस क्या है 9 सेंटीमीटर, ये 9 है और ये हमारा 15 है, ये दोनों रेडियस 15 ही होंगे। तो अगर हम बात करें नाइन फिफ्टीन फिफ्टीन का, कोई अगर हमारे पास देख पा रहे हैं कि कोई triplet बन रहा है क्या, तो ये ज़रूर बनेगा। अगर हम इसको सिंप्लीफाई कर लें, 15 और 9 को अगर हम 3 से डिवाइड कर लें, डिवाइड बाई 3 कर तो ये 5 बन जाएगा और ये बन जाएगा 3, और हमें पता है 5 3 4 का एक triplet बनता है। तो हमने अभी डिवाइड किया था, इसको वापस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 15 9 और 12 हो जाएगा। तो हमें ये 15 आ गया, ये 9 आ गया, ये 12 आ गया, तो ये भी 9 है, ये भी 15 है, तो ये भी 12 है। तो हमसे पूछा क्या है कि टेंजेंट पूछा है जो लार्जर कॉर्ड होगा, तो 12 प्लस 12 24। तो हम अगर हमें पता हो एक भी 3 4 5 का, तो हम इसको मल्टीप्लाई बाई 2 होगा जो उसका भी triplet बन जाएगा, वही सेम होगा, ये हो जाएगा 6 8 10, ऐसे करके हम निकाल सकते हैं सिंप्लीफाई करके, तो हमारा आंसर हो जाएगा 24। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का in a circle a 10 centimetre long chord is at equidistance of 12 centimetre from the centre of circle, length of the diameter of the circle in centimetre. चलिए इसको भी देखते हैं। कह रहा है कि एक डायमीटर की लेंथ पूछ रहा है, ये हो गया हमारा सेंटर ओ, और कह रहा है कि chord is at distance of 12 centimetre from the centre. Chord है 10 सेंटीमीटर का कॉर्ड है, ये 10 सेंटीमीटर का है, और हमें यहाँ की डिस्टेंस दे रखी है 12। अगर हम यहाँ से कोई ये ले तो ये भी रेडियस, ये भी रेडियस, हमें क्या दे रखा है, what is the distance of. अगर हमें ये पता है कि जब डिस्टेंस, एक फार्मूला आपको सर्कल का पता होना चाहिए कि अगर कोई भी डिस्टेंस सर्कल का सेंटर पे से कॉर्ड पे पड़ता है तो कॉर्ड को वो दो भाग में बांट देता है। तो ये भी हमारा हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा 5 सेंटीमीटर का और ये भी हो जाएगा 5 सेंटीमीटर का। तो हमें पता चल जाएगा अगर ये 5 है, ये 12 है, अगर हम 12 5 बारह और पाँच का अगर हम देखें कि हमारा कौन सा triplet बन रहा है तो हमें बारह, पाँच और तेरह का triplet बन रहा था। अगर हम याद करें कि पाँच का अगर हम स्क्वायर करें तो पच्चीस डिवाइड बाई टू कर दें तो हमें आता है बारह दशमलव पाँच। इसमें प्लस पॉइंट फाइव करते हैं तो एक आता है थर्टीन, अगर माइनस के पॉइंट फाइव करते हैं तो क्या होता है, हमने ट्वेल्व आता है। तो हमें क्या मिल रहा है, ट्वेल्व फाइव देखने को मिल रहा है। तो ये जो डिस्टेंस होगा थर्टीन होगा और ये भी थर्टीन होगा। और हमें डायमीटर पूछा तो डायमीटर होता है टू इंटू रेडियस, और रेडियस की वैल्यू हमें आ गई है टू इंटू थर्टीन, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर। तो देखा कैसे हमें अगर फार्मूला नहीं भी पता हो, थोड़ा सा बेसिक नॉलेज हो सर्कल का और हमें triplet आता हो तो हम अंदाज़ा कर सकते हैं, एक गेस लगा सकते हैं कि हमारा triplet बन रहा है यहाँ पे तो हमारा आंसर क्या होगा। और हम ऐसे triplet निकालना सीख गए हैं तो हम निकाल सकते हैं आराम से इजीली, तो हमें कोई दिक्कत ना होगा। तो चलिए आज के लिए बस क्लास के लिए इतना ही, फिर अगले वीडियो में मिलते हैं किसी नए ट्रिक के साथ। तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा और कौन से ट्रिक पे जाना चाहते हैं। अपना सजेशन जरूर दें। थैंक यू, जय हिंद।